आज हमने बैगन को बिना भूने बहुती जटपड़ वाला बैगन का भरता बना करके तयार किया है चलिए आप हम इसको बनाना बताते हैं यहाँ पर हमने बड़े वाले पांच बैगन लिये हैं जितनी कौांटिटी में आप इस भरता को बनाना चाहते हैं आप उतने ही बैगन ले लें यदि आपके पास छोटे वाले बैगन हो तो आप छोटे वाले बैगन से भी भरता बना करके तैयार कर सकते हैं वो भी आज हम बिना भूने होगे और बिना छिलका उतारे होगे हम आज बहुती टेस्टी बैगन का भरता बना करके तैयार करेंगे जब कभी आपको बैगन खाने का मन होता है और आपको जंजट लगती है कि बैगन को हम भूनेंगे और फिर बैगन को ठंडा करेंगे फिर उसका छिलका उतारेंगे और इसके बाद में हम इसका भरता बनाएगे नहीं आज इसमें आप कुछ भी नहीं करना हैं फिर भी आपका जो बैगन का भरता है बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होगा सबसे पहले जो हमने बैगन लिये थे बैगन को हमने तीन चार बार अच्छे से साप पानी से धूलिया था और जो इसके डंठल थे डंठल भी हमने कट कर लिये हैं और इस तरीके से हम कच्छे बैगन का ही छिलका उतार देंगे जब आप इस तरीके से बैगन का भरता बनाएंगे तो यकीन मानिए दोस्तों यतना टेस्टी भरता बनेगा बो भी बहुत ही जटपट बन करके तैयार होगा और आप जंजट की बज़े से इस बैगन की भरता को नहीं बनाते हैं देखो हमें सारे बैगन को अच्छे से छील लिया है और इसको हम छोटे छोटे टुकडों में इस तरीके से कट कर लेंगे और हमें इस बैगन को बहुत ज़्यादा दिर तक नहीं रखना है जिससे जो नहीं तो हमारा बैगन है काला पड़ जाएगा यदि आपको ज़्यादा दिर तक इस बैगन को रखना है तो आप थोड़े से पानी में डाल कर इसको रख दें जिससे जो आपका बैगन है बिल्गुल भी काला नहीं पड़ेगा इसी तरीके से हम सारे बैगन के इस तरीके से ना बहुत जादा छोटे टोकड़े ना ही बहुत जादा बड़े टोकड़े मेडियम साइच के टोकड़े कर लेंगे और इसको पानी में डाल करके रख देंगे देखो हमने इस तरीके से छील करके और सारे बैगन को कट कर लिया है और हमने इसमें पानी डाल दिया है जिससे जो हमारे बैगन है बिल्कुल भी काले नहीं पड़ेंगे और जो हमारे बैगन का भड़ता है बिल्कुल एकदम लाजवाब बन करके तैयार होगा गैस पर हमने कोकर लग दिया है कोकर में जो हमने बैगन लिये थे बैगन को हम इस तरीके से डाल देंगे और हमें इसमें अभी ना तो किसी तरीके का घी डाल ला है ना ही किसी का ओयल डाल ला है बिना घी ओयल की ही हमें इसको तोड़ी देर तक कोकर में अच्छे से पका लेना है और इसमें हम तोड़ी से कुछ मसाली डाल सकते हैं और हम इसमें टमाटर डाल देंगे बैगन के भरते में टमाटर का तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसमें हम कास्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और इसमें हम थोड़ा सा धन्या पाउडर डाल देंगे और हम इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल देंगे और अच्छे से इसको नमक डाल खे थोड़ी देर तक अच्छे से मिक्स कर देंगे गैस को मीडियम रखेंगे मीडियम गैस पर हम इसको थोड़ा सा इस तरीके से भून लेंगे और अब हम इसमें बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे बैगन भी पानी छोड़ता है और टमाटर भी पानी छोड़ते हैं इसमें हमने छोटे गलास से एक गलासी पानी डाला है और अच्छे से मिक्स कर दिया है आज का जो हमारा भरता है बहुती लाजवाब बन करके तैयार होगा दोस्तो हम आपको एक बार यकीन दिला दें यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो आप एक लाइक जरूर करते हो ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली और फ्रेंड में सेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना तो आप बिल्कुल भीना भूलें कोकर का हमने ढखकन लगा दिया था और दो हमने सीटी आने दी है क्योंकि जो हमारा बैगन है बहुत ही जल्दी पक करके तैयार हो जाता है देखो जो हमारा बैगन है कितने अच्छी से मैस हो चुका है जो थोड़ा खड़ा-खड़ा सा दिख रहा है उसको हम चमच से चला इसे जो हमारा बैगन है वो अच्छे से बिल्कुल मैस हो जाएगा दुबारा से हमने गैस पर एक कड़ाई रख दी है थोड़ा सा हमने सरसो का ओयल गरम कर लिया है उसमें हमने एक चमच भर के साबूत धनिया डाल दिया धनिया का इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता ह और एक चमच भर के हमने जीरा डाल दिया है जीरा का भी इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है और दो तेन हमने मीडियम साइज की प्याज को छोटु छोटु टोकड़ों में कट कर लिया था उसको भी हम इसमें डाल देंगे और प्याज को हम फोड़ा सा सौट करेंगे प्यास में हमें बहुत ज़्यादा कोई कलर नहीं लाना है, थोड़ा साही सौप्ट कर लेना है, देखो हमारी प्यास सौप्ट हो चुकी है, अब हम इसमें थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, तीक है आप अपने टेस्ट के एकोडेंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं और हम इसमें एक दो चमच भर के अच्छे से धनिया डाल देंगे, धनिया इसमें बहुत ही अच्छी लगती है, थोड़ी सी हमने इसमें साबुत धनिया भी डाल दी है, और हमने यहाँ पर आदी कटूरी मटर ले लिया है, हमारा फ्रेश मटर है, यदि आपके पास फ् अच्छा करके रखाता, उस टमाटर को भी इसमें डाल दिया है, और थोड़ा सा हम इसमें नमक डाल देंगे, और अच्छे से मटर को पकने देंगे, जब हमारा मटर अच्छे से पक जाएगा, तो जो हमने कोकर में बोयल करके बैगन टमाटर को रखाता, उसको हम इसमें ड जहनजट है नहीं इसमें ठंदा करके छिलका उतारने की जहनजट है। आज हमाиход बहुत ही टेस्ट बेंगा भरतबन करके तैयार होगा। खाने में बहुत टेस्ट लगी गए जा में तो कोई जहनजट हैं। कभी भी विस बैगन की भरता को बना करके तैयार कर सकते हैं थोड़ा सा हम इसमें और हल्दी पाउडर डाल देंगे और अच्छी से मिक्स करतेंगे यकिन मानिए दोस्तों बहुत अच्छा आज कहिए हमारा बैगन का भरता बन करके तैयार हो जाएगा थोड़ा सा हमने इसमें गरम मसाला डाल दिया है कोई सा भी आप इसमें गरम मसाला डाल सकते हैं देखो जो हमारा मटार है अच्छे से पक चुका है और बिना भूने हुगे आज ही हमारा बैगन का भरता बन करके अच्छे से तयार हो चुका है जब आप इसे पूरी पराठे और रोटी के साथ खाएंगे तो खाने में बहुत टैस्टी लगेगा एक प्लेट में हम भर करके इसको सर्व करेंगे दोस्तों फिर से हम आपको एक बार याद दला दें यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर कर दें और चैनल को सस्क्राइब करना तो आप बिलकुल भी न भूलें देखोए हमारा कितना अच्छा बैगन का भरतापन करके तैयार हो चुका है